प्रभातकबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं प्रभात कबर के साथ बादशीट में जैस्मिन ने बिग बॉस के सफर अली गोनी के साथ अपने रिष्टे और राकी सावन को लेकर क्या कुछ कहा आईये जानते हैं बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद जैस्मिन भसील भरपूर नीन ले रही हैं उन्होंने बताया कि वे अपनी पसिंदिता कॉफी, फेवरिट खाना मतन बिर्यानी और छोले भतूरों को खूब इंस्वाय कर रही हैं और साथी डॉक्स के साथ खूब मस्ती कर रही हैं बिग बॉस की जर्नी के बारे में बताते वे जैस्मिन मोली बहुत ही कटिन जर्नी रहा वहां हर किसी के साथ डील करनी के लिए एक अलगी माइंसेक की जरूरत होती है शो का फॉर्मिट ही ऐसा है कि आपको हमेशा नीचा दिखाया जाता है बहुत ही उतार चड़ाव से भर जैस्मिन भसीन ने बताया कि अली का चहरा देखना वो बहुत मिस करेंगी क्योंकि उन्होंने बताया कि मैं सबसे पहले उठकर बिग बॉस के घर में उनका चहरा देखा करती थी जैस्मिन भसीन के फैमिली क्या अली कोनी के रिष्टे से खुश है क्योंकि फैमिली बिकॉफ में बेनाराज देखे थे जैस्मिन ने ये बात भी साफ कर दी कि उनके ममे पापा को उनके रिष्टों से कोई प्राब्लम नहीं है अली गोनी से शादी को लेकर जैस्मिन बोली मैं और मेरे परिवार वाले राजी हैं अली के बिग बॉस के घर से बहार आने के बाद हम दोनों के परिवार वाले एक दूसरे से मिलेंगे उसके बाद ही शादी को लेकर फैसला किया जाएगा गाकी सावन से लडाई को लेकर जैस्मिन हमेशा सुर्ख्यों में थी जैस्मिन बोली राकी ने मुझे पर गलत इर्जाम लगाया जिसको मुझे हमेशा दुख रहेगा राकी का गेम खिलने का तरीका भी बहुत अलग है जो मुझे नहीं पसंद है जैस्मिन के अविक्षिन पर सल्मान खान रो पड़े थे इस पर जैस्मिन बोली मैं सल्मान सर की बहुत इज़त करती हूँ उन्होंने हमेशा मुझे एक बच्ची की तरह ट्वीट किया मुझे बिग बॉस के घर में सबसे ज़्यादा सल्मान सर ने समझा उन्हें रोता देखकर मेरा दिल भी तूट गया और दिक अपडेट्स के लिए जुड़ रहें प्रभात खबर के साथ